हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में क्षितिज भाग एक कक्षा नौवीं का चैप्टर वन पढ़ेंगे। इस चैप्टर का नाम है दो बैलों की कथा। इसके राइटर मुंशी प्रेमचंद जी हैं, जो महान उपन्यास सम्राट के नाम से जाने जाते हैं। इनका जन्म 1880 में बनारस के लमही गाँव में हुआ था। उनका मूल नाम धनपत राय था। सन 1936 में इस महान कथाकार का देहांत हो गया। मुंशी प्रेमचंद जी के प्रमुख संकलनों में से एक है जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं, दो बैलों की कथा। दो बैलों की कथा के माध्यम से प्रेमचंद जी ने कृषक समाज और पशुओं के भावात्मक संबंध का वर्णन किया है। इस कहानी में उन्होंने यह भी बताया है कि स्वतंत्रता सहज ही, सहज मतलब सरलता से प्राप्त नहीं होती, उनके लिए हमें बहुत ही संघर्ष यानी कि प्रयास करना पड़ता है। इस प्रकार परोक्ष रूप से यह कहानी आज़ादी के आंदोलन की भावना से जुड़ी हुई है। जानवरों में सबसे बुद्धिहीन जानवर अगर कहा जाता है तो गधा कहा जाता है। अगर कोई बेवकूफ़ी वाला काम करता है तो हम पहले दर्जे में उसे कहते हैं गधा कहीं का। एकदम बेवकूफ़ी वाला जब काम करता है तो हम एक ही वर्ड में बोलते हैं ना, गधा कहीं का। ऐसे इस गधे के बारे में बताया गया है। तो क्या गधा सचमुच में बेवकूफ़ है या फिर उसके सीधेपन की निशानी है? कहने का तात्पर्य है कि वो सच में ऐसा एकदम बेवकूफ़ है या फिर उसके सीधेपन के कारण से उसे गधा कहा जाता है। गाय को सीधेपन का मिसाल दिया जाता है, लेकिन गाय भी जब वो ब्याई हुई होती है यानी कि बछड़ा जन्म रहता है तो वो सहज ही वो सिंहनी का रूप धारण कर लेती है, यानी कि उसको डर रहता है कि उसके बच्चे को ले जाएगी तो वो क्या एकदम आक्रामक रूप धारण कर लेती है। कुत्ता जो गली में रहता है उसको भी लात मार देते हैं, आ, लेकिन कभी वो भी कभी गुस्सा होता है। ले यहाँ पर लेखक बताते हैं ये इन सबको क्रोधित होते हुए देखा है, लेकिन गधा जिसके सामने चाहे सड़ा गला घास दे दो, उसको चाहे जितना भी मारो, उसके चेहरे पर कभी असंतोष की छाया नहीं दिखाई देती। बैसाख में चाहे एक आध बार कुलेल कर लेता है। बैसाख के महीने को बताया जाता है कि गधे के जन्म का महीना बताया जाता है। उस समय उसको थोड़ा बहुत आ, कभी खुशी होते, मतलब उस समय भी उसको खुश होते नहीं देखा गया है। बैसाख के महीने से याद आया कि गधे को संस्कृत में बैसाख नंदन भी कहा जाता है, है ना। ऋषि मुनियों के जितने गुण हैं वे सभी उनके पराकाष्ठा को पहुंच गए हैं, ये पर आदमी उसे बेवकूफ़ ही कहता है। यानी कि हम लोग इतने वो में पराकाष्ठा मीन्स होता है अंतिम सीमा में पहुंच गए हैं ज्ञान के, फिर भी गधा को हम अभी तक क्या बोलते हैं, गधा ही, बेवकूफ़ ही कहते हैं। सद्गुणों का इतना अनादर कभी नहीं देखा। कदाचित सीधापन संसार के लिए उपयुक्त नहीं है, मतलब आदमी को इतना भी सीधा, किसी को इतना भी सीधा नहीं होना चाहिए।
कि वह बेवकूफ़ कहलाने के दर्जे में आ जाए, यानी कि ज़्यादा सीधापन एक प्रकार से अपनी बेवकूफ़ को, बेवकूफ़, बेवकूफ़ीपन को दर्शाना, ऐसा लेखक ने कहा है। हमें अन्याय को ज़्यादा इस हद तक नहीं सहना चाहिए, हमें अन्याय का जवाब देना चाहिए। स्वतंत्रता के पहले की बात यहाँ पर लेखक ने वर्णन किया है। भारतीयों की भारतवासियों की अफ्रीका में क्या दुर्दशा दुर्दशा हो रही है और भारतवासियों की ले अफ्रीका में क्या दुर्दशा हो रही है और अमेरिका में उन्हें घुसने नहीं दिया जाता। ये स्वतंत्रता के पहले की बात है, जब हमारी दुर्दशा के बारे में, दुर्दशा के बारे में लेखक ने कहा है, जब वो हम कैसे थे। लेकिन आज किसी मतलब किसी से लड़ना, ना झगड़ना, ना शराब पीना और कोई कुछ बोलता है तो हम उसको सुन लेते हैं, फिर भी बदनाम हैं। कहा जाता है वे जीवन के आदर्श को नीचा करते हैं। अगर हम अत्याचार को सहते हैं, अगर हम अत्याचार को सहते हैं तो ये अत्याचार को क्या है, बढ़ावा देना है। तो यहाँ पर लेखक ने कहा है, ईंट का जवाब पत्थर से देना सीखना चाहिए। अगर हम ईंट का जवाब पत्थर से देना सीख जाते हैं तो क्या कहलाते हैं, शायद हम सभ्य कहलाएँ। यहाँ पर जापान का मिसाल देते हुए कहते हैं कि एक ही विजय ने उसे संसार की सभ्य जातियों में गण्य कर बना दिया, यानी कि वह एक बार ही अच्छे से विजय प्राप्त किया और गण्य जातियों में उसका नाम आ गया। आगे लेखक अपने दो बैलों के कथा के बारे में बताते हुए कहते हैं कि गधा का एक छोटा भाई है जिसे बैल के नाम से जाना जाता है, ये उससे थोड़ा सा कम बेवकूफ़ होता है, ऐसा लेखक ने कहा है। झुर्री काछी जो झुर्री काछी जो है वह एक किसान है, उसके पास दो बैल होते हैं, दोनों बैलों का नाम हीरा और मोती होता है। ये पछाई जाति के होते हैं, पछाई मीन्स ये पालतू जानवरों का एक प्रजाति है जो बहुत ही सुंदर चौकस हैं। ये दोनों आपस में एक दूसरे से बातें करते हैं, एक मुख्य भाषा में विचार विनिमय करते हैं और जो ये एक दूसरे से एक दूसरे की भाषा को समझ सकते हैं, सांकेतिक भाषा कह सकते हैं इसको। और ये क्या है कि इतने सीधे होते हैं कि झूरी उनको जैसा खाना देता है वैसे ही खाते हैं और आपस में विचार विनिमय करते हैं। इन दोनों के बीच भाईचारा है, बहुत ही अच्छे तरीके से ये दोनों रहते थे। संजोग की बात है कि झूरी ने एक बार गोई को ससुराल भेज दिया। गोई मीन्स ये बैलों की जोड़ी को ससुराल भेज दिया अपने साले के पास। उसके उसके साले का नाम था गया। गया इसको ले जाने के लिए दांतों पस, ले जाते उसको दांतों पसीना आ गया। दांतों पसीना आना मीन्स बहुत अधिक परिश्रम करना पड़ा। पीछ, पीछे से हाँकता तो दोनों दाएं बाएं भागते। पघिया पकड़कर, पघिया मीन्स पशुओं को बांधने की रस्सी, उसको पकड़कर खींचता तो दोनों पीछे की ओर चले जाते, मीन्स उसको बहुत मेहनत करनी पड़ी। ऐसे तैसे करके संध्या हो गई और उन लोग, संध्या मीन्स शाम हो गई और उन लोग गया के घर पहुँच गए, मतलब ये झूरी के ससुराल पहुँच गए। वहाँ जाके इन बहुत थके हुए थे, भूखे भी थे। वहाँ उनको गाद में, गाद मीन्स होता है ये इनका पात्र होता है खाने का, उसमें इन लोगों को खाना दिया गया, भूसा दिया गया, लेकिन इन लोग नहीं खाए क्योंकि गुस्साए हुए थे। और जैसे ही शाम होता है, सो सब सो जाते हैं, तो इन लोगों को सोने का नाटक करते हैं, मीन सोने जैसा करते हैं, लेकिन बाकी सब सो जाते हैं, तब वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं और भाग खड़े होते हैं। जब झूरी जो है वह सुबह उठता है तो देखता है कि दोनों बैल उसके घर के सामने खड़े हुए हैं। यह देखकर झूरी खुश भी हो जाता है, स्नेह से गदगद होता है, दौड़कर दोनों को गले लगाते हैं और प्रेमालिंग से उन दोनों के माथे पर चुंबन करते हैं। घर और गांव के लोग भी इसको देखते हैं और तालियां बजाते हैं। लेकिन जो झूरी की स्त्री होती है, उनकी वाइफ होती है, वह गुस्सा जाती है और बोलती हैं, प्रतिद्वंदता के भाव से बोलती हैं, मीन्स गुस्से से बोलती हैं कि ये नमक हराम, नमक हराम फिर से आ गए, है ना, मतलब चारा दाना ना दिया होगा, ऐसा वह बोल रहे हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि वहाँ इन लोगों को खाने को नहीं मिला होगा जो यहाँ आ गए हैं। तो उनको चिढ़ाते हुए झूरी बोलता है, सहज ही चारा ना मिला होगा इसीलिए ये भाग के आ गए। तो उनकी स्त्री जो है वह चिढ़ जाती है। हाँ, भागे इसलिए कि वे लोग तुम जैसा बुद्धुओं की तरह नहीं है जो बैल को सहलाते हैं, अगर उसको खिलाते हैं तो रगड़ कर काम भी करवाते हैं, वो तुम जैसे बेवकूफ़ थोड़ी हैं। वही हुआ, मजदूर मजदूर को कड़ी ता, ताकीद कर दी गई कि बैलों को खाली सूखा भूसा दिया जाए। मतलब जो झूरी होता था वो बैलों को दाना चारा मीन्स बहुत अच्छे से खिलाता पिलाता था, तो उसको सूखी जो भूसा था वो उसको पसंद नहीं आया। ऐसे ही मियाँ बीवी के बीच में ऐसे होते रहता है झगड़ा। और आगे फिर क्या होता है कि दोनों बैलों को दो चार बात मोती ने गाड़ी को, मतलब दोनों बैलों को फिर से वो गया जो है झूरी का साला, वो फिर से लेने आता है और फिर दोनों बैलों को लेके जाता है। दो चार बार मोती ने गाड़ी को सड़क के खाई सड़क की खाई में गिराना चाहा, लेकिन हीरा ने संभाल लिया। हीरा जो है वह सहनशील समझदार था, लेकिन मोती जो है वह थोड़ा गुस्सैल प्रवृत्ति का था। संध्या समय घर पहुंचकर दोनों को मोटी रस्सी से बांध दिया और कल की शरारत की, जो कल उसने शरारत की थी, तोड़कर भग गए थे, उसकी क्या दी, सजा दी। फिर भी सुख फिर वही सूखा भूसा डाल दिए दोनों बैलों ने, फिर उसको नहीं खाई। दोनों बैलों का ऐसा अपमान कभी नहीं हुआ था। जो झूरी हो झूरी थी ना, वो झूरी था ना, वो कभी उसको फूल की छड़ी से भी नहीं मारा था। ऐसा कहने के लिए बोला गया है कि वह फूल की छड़ी से भी उनको कभी छुआ ना था।
नाद की तरफ आंखें तक न उठाई। नाद मीन्स खाने को लिए दिया गया था, उसके तरफ उन लोगों ने आंखें नहीं उठाई। दूसरे दिन बैलों को हल में जोता, पर इन दोनों ने जैसे पाँव ही नहीं उठाए। मतलब इन लोगों तो ने तो जैसे कसम ही खा रखी थी कि अब अब चाहे आप लोग आप जो भी कर लो, हम लोग तो जाने वाले नहीं हैं। जो गया होता गया है वह मारते मारते थक गया, पर दोनों ने पाँव नहीं उठाए। एक बार वह निर्दयी ने हीरा के नाक पर मारा तो मोती को गुस्सा आ गया। वो हल लेकर ऐसे भागा कि हल, रस्सी, जुआ जो सब टूट टाट कर इधर उधर हो गए। लेकिन भागते कहाँ, भाग भागना तो व्यर्थ था क्योंकि उन लोग डंडे पकड़कर खड़े थे और दोनों को पकड़ ले गए। उसके बाद क्या होता है, मोती दिल में ऐंठ कर रह गया। गया आ पहुंचा और दोनों को पकड़ कर ले चला। गया जो है वह गुस्से में रहता है, मोती भी रहता है, लेकिन गया सोचता है कि यहाँ पर शांत रहना ही ठीक है, है ना, इसलिए वे उनको लोग उन लोगों को कुछ नहीं करता। आज दोनों के सामने फिर वही सूखा भूसा लाया। दोनों चुपचाप खड़े रहे। घर में सब लोग भोजन कर रहे थे शांति में, लेकिन एक लड़की आती है, वह दो रोटी लेकर आती है, दोनों को एक एक खिलाती है। वह सोचती है इन निर्दयों के बीच ये भली सज्जन लड़की भी रहती है। जो ये लड़की जो है उसकी माँ मर चुकी रहती है, सौतेली माँ उसे मारती है, इसलिए इन दोनों बैलों से उसे एक क्या था, आत्मीयता था, अपनापन का भाव था। प्रेम के इस प्रसाद के मतलब दो जो दो रोटी लाते थे वो हालांकि उनको ताकत तो नहीं दे सकते थे, लेकिन उसको देखकर उनकी आंखों में आंसू आ जाता था। एक दिन मोती के मुख भाषा में मुख भाषा में कहा, अब तो नहीं सहा जाता हीरा, क्या करना चाहते हो, एकाध को सींग पर उठाकर फेंक दूंगा, ऐसा सोचता है। लेकिन वह लड़की के बारे में सोचते इस पे यह प्यारी लड़की जो है वह क्या हो जाएगी, अनाथ हो जाएगी। <clears throat> तो फिर इन लोग भागने के बारे में सोचते हैं, रस्सी को चबाकर तोड़ने के बारे में सोचते हैं, लेकिन वो रस्सी इतनी मोटी रहती है कि वह टूटने से रहा ना गया। फिर वह लड़की जो है वह उन बैलों से बात करती है कि मैं खोल दूँ, और वह खोल देती है। फिर चिल्लाने लग, लगती है कि पकड़ो पकड़ो, वो दोनों बैल भाग रहे हैं। गया हड़बड़ा कर भीतर से निकलता है और बैलों को पकड़ने लगा। वे दोनों भागे, गया के गया ने पीछा किया, लेकिन कहाँ पकड़ने वाले हैं, सब भागे, लेकिन हीरा और मोती वो दुम दबा के भागे कि किसी के हाथ नहीं आए, और ऐसा भागे कि उनको होश ही नहीं था कि वह कहाँ जा रहे। हीरा ने कहा, मालूम होता है राह भूल गए हैं, तुम भी बेतहाशा भागे, वही उसे मार गिराना था, किसको, गया को। तो वो बोलता है यह हमारे, हीरा बोलता है यह हमारे धर्म के खिलाफ है। दोनों इतने भा, भाग भागने में चूर थे, भागते भागते उन लोगों को भूख लगती है। सामने एक बाड़ी रहती है, मटर की बाड़ी, वहाँ उन लोग खाते हैं, पेट भर खाते हैं और आज़ादी का अनुभव करते हुए उछलते उछलते कूदते चले जाते हैं। जब पेट भर जाता है तो वह दोनों किनारे हट जाते हैं। फिर तीसरे पार्ट में बताया गया है कि जब वह, अरे यह क्या, खाकर जब वह एक किनारे रहते हैं दोनों दोनों तो एक सामने सांड आते देखते हैं। सांड आते देखते हैं तो वह सामने आ पहुँचा तो दोनों मित्र अगले बगले झांकने लगे। अगले बगले झांकना मीन्स, अगले बगले झांकना मीन्स होता है इधर उधर ताकना। सांड पूरा हाथी था, बहुत भयानक था वो। वह मीन्स उन लोगों को आगे कुआँ पीछे खाई, अगर भागते तो भी मरते और वहाँ रहते तो भी मरते। तो क्या करते, मोती ने मुख भाषा में कहा, बुरे फंसे जान बचे बचेगी कोई उपाय सोचेगा। मतलब अगर जान बचेगी तो कोई उपाय सोचो। हीरा ने चिंतित स्वर में कहा, अपने घमंड में भूला हुआ है। मतलब वह मतलब जो ताकतवर रहता है उसको घमंड रहता है। अगर हम विनती करेंगे, आरज़ू करेंगे तो भी वह नहीं सुनेगा, इसलिए हम दोनों मिलकर इस पर वार करते हैं। जो सांड होता है वह अकेले ही किसी प्रतिद्वंदी पर वार किया था, कभी ग्रुप में ऐसे झगड़ा नहीं किया था। हीरा और मोती जब दोनों उस पर वार करने के लिए सोचता है तो वह सांड जो है वह मन में सोचता है कि ये दोनों कैसे आपस में, में हमला करने वाले हैं, मैं कैसे इनके ऊपर वार करूँ, एक एक करके करते तो मैं इन दोनों को पछाड़ देता। तो हीरा ने दो, दूसरे पहलू से सींग चुभा दिया। मतलब मोती को मारने के लिए जाता है तो हीरा दूसरे पहलू से सींग चुभा देता है। आखिर बेचारा जख्मी हो होकर भाग गया और दोनों मित्रों ने दूर तक उसका पीछा किया। साथ में उन दोनों की विजय हो जाती है, हीरा और मोती की। मोती ने अपनी सांकेतिक भाषा में कहा, मेरा जी चाहता था कि उसको मार डालूं। हीरा ने तिरस्कार करते हुए कहा कि गिरे हुए बैरी पर सींग ना चलाना चाहिए। कहने का तात्पर्य यह है कि यह युद्ध का नियम है। अगर कोई बैरी भी है, तो कोई दुश्मन भी है, तो अगर वो गिर गया है, निशस्त्र हो गया है, तो उसको मारना नहीं चाहिए। तो हीरा मोती बोलता है यह सब ढोंग की बातें हैं। फिर से उन लोगों को भूख लगती है, वही मटर का खेत उतरते हैं। हीरा मोती को मना करते रहता है, लेकिन हीरा जो है वह नहीं मानता, आ, मोती जो है वह नहीं मानता। मोती खेत में खेत में उतर जाता है। खेत के रखवाले आते हैं और उन दोनों को पकड़ लेते हैं। दोनों को पकड़कर कांजी हाउस में बंद कर देते हैं। दोनों मित्रों को जीवन में कभी ऐसा <clears throat> सबक नहीं मिला था। रात बीत गई थी, खाने को नहीं मिला था। वह सोचता था यह कैसा कैसा स्वामी है जो खाने को नहीं दे रहा है। यहाँ कितनी सारी भैंस, बकरी, घोड़े और गधे हैं जो चारा के बिना मरे मरे जैसे हालात हो गए हैं उन लोगों की, है ना। फिर यहाँ तो हीरा जो है वह <clears throat> भूख से इतना व्याकुल था कि वो जो नमकीन मिट्टी थी, मिट्टी से छपा हुआ था वो कांजी हाउस, उसकी मिट्टी को चाटने लगता है। फिर भी उसको तृप्ति कहाँ मिलने वाली है। रात को भी जब वो कुछ भोजन ना मिला तो हीरा का दिल द्रोह के ज्वाला से, मतलब विद्रोह के ज्वाला से एकदम भड़क उठता है और मोती से बोला, अब तो नहीं रहा जाता।
मोती मोती ने सिर लटकाए हुए जवाब दिया, मुझे तो मालूम होता है प्राण निकल जाएँगे, जल्द इतनी हिम्मत न हारो, यहाँ से भागने का कोई उपाय करता हूँ। तो क्या करता है हीरा जो है वह अपनी सींग से कांजी हाउस की दीवार पर मारता है। तो इस आवाज़ को सुनकर चौकीदार आता है और हीरा का यह उद्दंडपन देख के उसे मोटी रस्सी से बाँध देता है। मोती ने पकड़ मोती ने पड़े पड़े कहा, आखिर मा, मार खाई क्या मिला? मतलब इतना उद्दंड किया और मिला कुछ नहीं, ऊपर से मार खाए जो अलग, कोई परवाह नहीं। <clears throat> यो तो यो भी मरना कोई मरना है, मतलब यहाँ भी तो मर ही रहे हैं, अगर भग आ, कुछ प्रयास करके मरते हैं तो भी ऐसे भी मर तो रहे ही हैं, ये हीरा बोलता है। तो मोती बोलता है, हाँ यह यह बात तो सही है, तो चलो मैं भी थोड़ा सा जोर लगाता हूँ। मोती ने दीवार पर मारी, दो चार सींग मारी तो कुछ मिट्टी गिरी तो उसको हिम्मत आई, फिर वो वार पे वार करता गया, ऐसा ऐसा वार किया कि जैसे वो किसी प्रतिद्वंदी यानी कि विरोधी पर वार करता रहा है। आधी दीवार गिरी तो जो मरे हुए मरे पड़े हुए जैसे जानवर थे उन लोग में शक्ति आई और वो दो वो सभी वहाँ से भाग गए। दीवार का गिरना था कि आ, हीरा ने पूछा हीरा ने पूछा कि तुम क्यों नहीं भाग रहे हो? जैसे गधे और घोड़े सॉरी घोड़े और भैंस और बकरियाँ भाग जाती हैं और गधे जो हैं वह वहीं के वहीं रहते हैं। तो हीरा ने पूछा तुम क्यों नहीं भाग रहे हो? एक गधे ने कहा जो कहीं फिर पकड़ जाए तो, मतलब अगर पकड़ जाएँगे तो फिर से मार खाएँगे, उससे अच्छा यहीं पड़े रहते हैं। आधी रात से ऊपर जा चुकी थी, दोनों गधे अभी तक खड़े सोच रहे थे भागे क्या ना भागे। मोती अपने मित्र की रस्सी खोलने में, जो हीरा जो है वह बंधा हुआ रहता है उसकी रस्सी खोलने में लगा होता है, उसका रस्सी नहीं खुलता। तो मोती हीरा बोलता है मोती तुम चले जाओ, अगर जिंदा रहे तो कहीं भेंट होगी। तो मोती आँखों में आँसू लाते हुए बोलता है कि तुम मुझे इतना स्वार्थी समझते हो कि मैं तुम्हें ऐसी विपत्ति में छोड़ के चला जाऊँगा। हीरा ने कहा बहुत मार पड़ेगी, लोग समझ जाएँगे यह तुम्हारी शरारत है, क्योंकि मोती शरारती था। मोती गर्व से बोला जिस अपराध के लिए तुम्हारे गले में बंधन पड़ी उसके लिए अगर मुझ पर मार पड़े तो क्या चिंता, इतना तो इतना तो हो तो ही गया है, नौ नौ दस प्राणियों की जान बच गई, वे सब तो आशीर्वाद देंगे। यह कहते हुए मोती ने दोनों गधों को सींग मार मार कर भगा देता है। फिर सुबह होती है, कर्मचारी और चौकीदार आते हैं और समझ जाते हैं कि यह सब मोती की करतूत है और दोनों दोनों बैलों को वहीं बाँध देते हैं। एक सप्ताह बाद दोनों मित्र वहाँ बंधे पड़े रहते हैं, किसी ने चारे का एक तीर नहीं दिया। फिर कुछ दिन बाद उस बाड़े बाड़े के सामने एक डुगडुगी यानी कि अनाउंसमेंट होता है कि इसका वो होगा, नीलामी होगा। ऐसे आदमी जमा होते हैं, लेकिन ऐसे बैल मृतक के समान हो गए थे क्योंकि खा खाना ही नहीं मिला था तो कैसे रहते उन लोग। तो उनको खरीदने के लिए को, कोई खरीदार नहीं है। ऐसा ऐसा एक दढ़ियाल आदमी आता है।
दड़ियल आदमी आता है जिनकी आँखें लाल थी और मुद्रा अत्यंत कठोर आया और दोनों मित्रों के कुल्हों में उंगली डाल, उंगली गोद कर मुंशी जी से बातें करने लगा। उनका चेहरा देखकर अंतर्ज्ञान से दोनों मित्रों ने दिल दिल काँप उठे, यानी कि हम लोगों की तो अब खैर ही नहीं। हीरा ने कहा, गया के घर में नाहक भागे, मतलब वहाँ से भागे तो यहाँ बुरे फंसे। भगवान को हम पर दया भी नहीं आती, उन लोग बोल रहे हैं भगवान को हम पर दया भी नहीं आती। फिर सोचते हैं उसके रूप में तो एक लड़की मिली थी, लेकिन हमारी किस्मत जो यहाँ फंस गए। नीलाम हो जाने के बाद दोनों मित्र उस दड़ियल के के साथ जाने लगते। दोनों बोटी बोटी कांप रहे थे क्योंकि खाना वाना तो मिला नहीं था, क्योंकि वह जरा भी चाल धीमी हो जाता, वो ऐसे दौड़ रहे थे क्योंकि जरा भी चाल धीमी होती तो वो जो दड़ियल था वह उसको मारता था। राह में गाय गायों को चलते चलते अचानक से याद आया कि ये हाँ चल रहे थे तो कुछ गाय स्वतंत्र रूप से चल रहे थे, उनको देखकर इन लोगों को बहुत दुख हुआ। सहसा दोनों को ऐसा मालूम हुआ कि यह परिचित राह है, मतलब जिस राह पर उन लोग चल रहे थे उन लोगों को लगा कि यह परिचित राह है, हाँ इसी रास्ते से गया उन्हें लेके गया था। वही खेत, वही बाग, वही गाँव मिलने लगे। प्रति क्षण उनकी चाल तेज होने लगी, सारी थकान, सारी दुर्बलता गायब हो गई। आह, यह लो अपना ही राह आ गया, अपना ही राह मतलब वही रास्ता आ गया। मोती ने कहा, हमारा हमारा वह घर बगीचा आ गया, मतलब उन लोग वहीं पहुँच जाते हैं, वहीं थान में पहुँच जाते हैं। फिर दोनों जाके झुर्री के जो बंधन बांधने वाला स्थान होता है थान, वहीं जाते हैं और झुर्री जो है बैठकर वहीं पर धूप सेकते रहता है। फिर दड़ियल जाकर बोलता है, यह यह तो मेरी बैल है। तो वह बोलता है, यह तुम्हारी बैल कैसे हो सकती है, लगता है तुमने चुरा के लाया है, मैंने मैं तुम्हारे खिलाफ पुलिस में रपट लिखवाऊँगा, लेकिन हाँ, मैं जब बेचूँगा तभी तो तुम खरीदोगे। ऐसा कहकर उस दड़ियल को खदेड़ता है और मोती जो है वह जब दड़ियल जो है ज़बरदस्ती उन दोनों बैलों को पकड़ने की कोशिश करता है तो मोती जो है वह दड़ियल को खदेड़ कर गाँव से बाहर भगा देता है। जब दड़ियल हार कर चला जाता है तो मोती अकड़ता हुआ लौटता है। ज़रा देर में नांदों में फिर उन लोगों को भर पेट जो है वह झुर्री जो है वह खाना खिलाता है और उस समय मालकिन उन दोनों के माथे पे चुंबन करती है। इस प्रकार चाहे मनुष्य हो या फिर जानवर हो, स्वतंत्रता सभी को प्यारी होती है। इस प्रकार हमारा यह चैप्टर दो बैलों की कथा खत्म होती है। मैंने आगे प्रश्न अभ्यास भी इसमें डाले हैं, आप लोग इससे नोट्स बना सकते हैं। Thank you, have a nice day.